सबसे पहले मैं हमारे देश के समस्त बहादूर सैनिकों जिनों ने देश की अखंडता और संप्रभुता को अक्षोंड रखने के लिए अपना सर्वस्य नवशाबर कर दिया है को नमन करता हूं और इंटर सर्विसेज आर्गनाईजिशन बिल 2023 के बारे में जो बाते मैंने रखी हैं उन बातों को यहाँ पर दोराना नहीं शाहता हूं लेकिन मैं इतना ही कहना शाहूंगा सभापती महद है यह बिल बावजूदा सेवा अधनियमों में किसी भी बदलाओ का प्रस्ताओ नहीं करता है और यह बिल केंदर सरकार को अंतर सेवा संगटनों के गठन की घोशना करने की भी शक्ती प्रदान करना प्रस्तावित करता है और यहां मैं इस बात का भी जिक्र करना शाहूंगा कि स्टेंडिंग कमेटी आंग डिसेंस ट्वेंटी ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री ने इस बिल को बिना किसी अमेंडमेंट के पारिद किये जाने की रेकमेंडेशन की है और इसलिए मुझे प्रसनता है कि किसी ने किसी प्रकार के संसोधन का कोई प्रस्ताव नहीं किया है इसलिए मैं पूरे संसेंडरोड करना शाहता हूं कि अस्तर्व सम्मत इस बिल को पारिद करने का खश्ट करें